देश में गठबंधन की सरकार बन चुकी है और 23 तारीख के रोज वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन अपना पहला बजट पेश करने जा रही हैं। हमारे साथ Ahmedabad के कुछ आम लोग जुड़े हुए हैं, उन्हीं से बात करेंगे, क्योंकि जब भी बजट की बात आती है लोगों को सरकार से अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग किस्म की अपेक्षाएं होती हैं। लोगों को क्या इस बार के बजट से उम्मीद है, इस बारे में बातचीत करेंगे। क्या नाम है आपका और गठबंधन की इस बार सरकार है, क्या उम्मीद है? क्योंकि बीते 10 सालों में बीजेपी बहुमत में थी और एनडीए की सरकार थी, लेकिन इस बार गठबंधन की सरकार, क्या उम्मीद?
अ, मेरा नाम पार्थ है। अ, अभी देखने जाए तो महंगाई बहुत पीक पे है, तो जो ट्रांसपोर्टेशन का खर्च है उसमें कुछ गवर्नमेंट की ओर से कुछ राहत मिले तो अ, सब चीज़ें का जो दाम है वो कम हो सकता है। अ, क्योंकि अल्टीमेटली कुछ भी चीज़ का दाम बढ़ेगा वो ट्रांसपोर्टेशन पे ही बढ़ेगा। तो ट्रांसपोर्टेशन एक तो कम होना चाहिए, उसके लिए पेट्रोल डीजल के जो दाम है वो, वो कम होने चाहिए और उसको जीएसटी के अंडर लाने का कुछ सोचना चाहिए।
ऐसा लगता है जीएसटी में अगर पेट्रोल डीजल को ला दिया जाएगा, क्योंकि अभी भी अगर सब्जी की बात करते हैं तो रेट्स बहुत ज़्यादा हैं, ये सारी चीज़ों पर भी असर होगा, क्योंकि छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो कि आप जब घर में बजट में देखते हैं तो जो पहले 7-8 हज़ार का बजट था, छोटी-छोटी चीज़ों की वजह से वो 9-10 हज़ार तक पहुंच गया है।
हाँ हाँ, सब्जी अभी देखने जाए तो अब डेढ़ सौ रुपये से कम नहीं है कोई भी सब्जी। तो जैसे अभी दूध का बा- दाम बढ़ा है, तो कोई भी चीज़ अगर हम देखने जाए तो ट्रांसपोर्टेशन की वजह से बढ़ रहा है। तो ट्रांसपोर्टेशन में सबसे बड़ी राहत होनी चाहिए, जिसकी वजह से देश की महंगाई कम हो सकती है।
क्या नाम आपका है, क्या उम्मीद है इस बार सरकार से आपको, क्योंकि बजट निर्मला सीतारमन पेश करने जा रही हैं, बहुत चंद दिन बचे हैं।
मेरा नाम निधि है और मेरी उम्मीद ये है कि जो हमारे देश में अगर सबसे नंबर वन बजट हो स्पोर्ट्स का तो वो Gujarat में है। सबसे ज़्यादा बजट हमारा Gujarat का है। तो अगर ओलंपिक यार्ड जब इतना बड़ा हो रहा है और Gujarat में इतना बड़ा infrastructure हम खड़ा कर रहे हैं तो उसके उसको लिए हमें खिलाड़ियों को भी इतना तैयार करना चाहिए और स्पोर्ट्स भी, स्पोर्ट्स का बजट भी हमें इतना बढ़ाना चाहिए। मेरी ये उम्मीद है उनसे।
अच्छा, स्पोर्ट्स के बजट बढ़ाने से जब ओलंपिक की उम्मीद देश लगाए है, 2036 में हो सकता है ओलंपिक हमारे देश में खेला जाए, स्पोर्ट्स बजट से फायदा हो जाएगा, क्योंकि अभी भी हम देखते हैं धीरे-धीरे हमारे खिलाड़ियों का प्रदर्शन तो सुधर रहा है, लेकिन बजट अगर बढ़ाया जाएगा तो आपको उम्मीद है कि हम पॉइंट टेली में और भी ऊपर बढ़ेंगे।
जी बिल्कुल, क्यों नहीं। अगर बजट बढ़ाया जाएगा तभी तो खिलाड़ियाँ खिलाड़ियों आगे आएंगे ना, तभी तो हमारे ओलंपिक में हम इतना अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे।
आपको क्या उम्मीद है, महिला हैं आप, घर भी चलाते हैं आप, क्या आपको लगता है, क्योंकि महंगाई भी एक प्रश्न होता है, जब बात करते हैं बेरोजगारी भी एक प्रश्न है, आपको क्या उम्मीद है इस बार सरकार के बजट से?
इस बार निर्मला सीतारामन से हमें काफ़ी उम्मीदें हैं। मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से आती हूँ, तो जो बजट अब तक का, अब तक का बजट आता है वो इसमें से जो निचले लोग होते हैं उसके लिए सारी स्कीम और फ्री राशन ऐसा वगैरह होता है, और जो बचता है वो ऊपर वाले ले जाते हैं, लेकिन हम बीच, बीच वालों के लिए कुछ हो, ऐसा होता ही नहीं। और बीच वा-, मैं सोचती हूँ कि इस बार बजट में कुछ मिडिल क्लास के लिए खास किया जाए। और जो अत-, अत्यारे में, इतने में महंगाई भी कितनी बढ़ चुकी है, तो वो राशन भी कितना महंगा हो चुका है, पेट्रोल महंगा हो चुका है, स्कूल की फी, तो इस बार मैं इस बार मिडिल क्लास के लिए कुछ खास योजनाएँ बनाई जाए और उसको सारे खास प्रॉफिट मिल जाए, ऐसे मैं सोचता हूँ। और
किसान भी लगातार अपनी अलग अलग मांग सरकार के सामने रख, रख, रखा करते हैं, लगता है आपको कि उनके लिए भी सरकार हो सकता है कुछ अच्छी घोषणाएँ कर दें?
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। मैं भी एक किसान की फैमिली से बिलोंग करती हूँ और मेरा सोचना है कि किसान के लिए खास कोई स्कीम बनाए जाए और किसानों को खास प्रॉफिट मिल जाए। तो क्या है कि जो पहला पहले होता था, जो हम भी किसान से बिलोंग करते हैं तो हम गांव छोड़कर शहर आए, लेकिन इस बार ऐसा कुछ किया जाए तो किसान में वह, वही प्रॉफिट किसान को गाँव में मिले, गाँव को डेवलप किया जाए, गाँव में मेडिसिन को जो हॉस्पिटल है, जो टीचिंग है, जो एजुकेशन लेवल पे है और infrastructure ऐसा डेवलप किया जाए कि गांव की पब्लिक शहर में ना आए तो वो एम्प्लॉयमेंट का प्रॉब्लम भी आपो आप सॉल्व हो जाएगा, तो किसान को भी सारा, सारा रिवॉर्ड मिल जाएगा और जो वो गांव शहर शहर में वो आए नहीं तो शहर में भी जो वो अनएम्प्लॉयमेंट का प्रॉब्लम है वो खुद ब खुद सॉल्व हो जाएगा। इस बार किसान के लिए खास फोकस किया जाए।
आपका क्या मानना है, यंग हैं आप, आप क्या सोचती हैं, स्टडी आप हो सकता है अभी कर रही होंगी, आपको क्या उम्मीदें हैं सरकार से इस बार के बजट?
मेरा ऐसा मानना है कि सरकार को एजुकेशन कुछ फ्री करना चाहिए, जैसे कि हमारी आउट ऑफ कंट्री ऐसा कर रहे हैं, जिससे मतलब कि आगे अनएम्प्लॉयमेंट के चांसेस भी बहुत कम हो और आगे का हमारा यंगस्टर्स है तो हम ऐसा कहते हैं कि भारत का भविष्य है तो वो भी अच्छा रहे और हमारी एजुकेशन लेवल भी बढ़े, जिससे आगे बहुत कंट्री बहुत डेवलप्ड हो इसलिए।
एजुकेशन को लोग लेकर भी यंगस्टर्स को उम्मीदें हैं, आप क्या कहेंगे? क्योंकि एक जीएसटी भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है, जब भी बात करते हैं लोग जीएसटी की बात करते हैं, कई सारी चीज जो स्लैब है उसमें से कहते हैं कि जीएसटी घटाना चाहिए, साथ ही में टैक्स स्लैब को लेकर भी हर बार जो नौकरी पेशा लोग हैं वो उम्मीद लगाए बैठे होते हैं, आपको क्या उम्मीदें हैं?
इसमें ये जो है जीएसटी और टैक्सेस की वजह से मिडिल क्लास जो बिजनेसमैन है, जो व्यापारी है, जो मिडल है, मिडिल लेवल में है, उनको मतलब क्या है जीएसटी भरना ही रहता है, तो उसको दूसरा कुछ मिलता नहीं है। 18% प्लस अगर वो थोड़ा बहुत ऊपर जाते हैं तो 30% या 20% का स्लैब में आते हैं तो 50% तो ऐसे ही उनके इनकम में से टैक्स में चला जाता है। बाकी जो बचता है मतलब वो व्यापारी लोग सामने सामने उसका मतलब कलेक्शन भी नहीं होता, तो वो मतलब उसके लिए बहुत बड़ी ये दिक्कत है। अगर ये इतना सारा जो टैक्सेस है तो मैं तो मानता हूँ ये टैक्सेस से पूरा इंडिया सोने की चिड़िया जो बोलते हैं वो बन सकती है, बरोबर है। तो इसमें अगर कुछ भी थोड़ा छूटछाट देना चाहिए और इसके रूल्स रेगुलेशन जो है जिसकी वजह से जीएसटी के लिए मिडिल क्लास को, मिडिल क्लास बिजनेसमैन को और जीएसटी कम होने से जो महंगाई है वो भी कम हो सकती है और लोअर और अपर लेवल के लोगों को तो मतलब कोई प्रॉब्लम्स नहीं है, वो गवर्नमेंट सब उनको दे रही है, बट मिडिल क्लास को है ना बहुत बेयर करना पड़ता है इसकी वजह से। तो ये जीएसटी और टैक्सेशन में थोड़ा उनको सोचना चाहिए बेसिकली जीएसटी के अंदर, जिसकी वजह से महंगाई और मिडिल क्लास लोग उनका जीवन जी सकते हैं मतलब अच्छे से थोड़ा।
आपको क्या उम्मीदें हैं, क्योंकि जीएसटी, टैक्स, रोजगारी की बात हो रही है, लोग महंगाई की बातें कर रहे हैं, आपको क्या उम्मीदें हैं निर्मला सीतारमन जी से इस बार?
उम्मीदें तो उम्मीदें तो बहुत हैं और पिछले दस सालों में बहुत अच्छा निर्मला सीतारमण जी इस बार छठा मेरे ख्याल से बजट पेश कर रही है। पिछले भूतकाल में बहुत अच्छा दिया है। इस बार भी हम तो आम लोग हैं तो आम लोग तो इतना ज्यादा नहीं सोच सकते, लेकिन वो बहुत अच्छी तरह से सोचे हैं। पिछला हमारा अनुभव अच्छा रहा है, इस बार भी हम जो आम पब्लिक है वो खुश हो, ऐसा हम प्रार्थना करते हैं।
तो ये सारे Ahmedabad के लोग जो कि उम्मीद लगाए हैं कि इस बार गठबंधन की सरकार है और गठबंधन की सरकार पहला अपना जो केंद्रीय वित्त बजट है वो पेश करने जा रही है। ऐसे में लोगों को रोजगारी को लेकर कई उम्मीदें हैं, जीएसटी को लेकर उम्मीदें हैं और लोग ये भी उम्मीद कर रहे हैं कि पेट्रोल डीजल जो कि लंबे समय से लोगों की मांग रही है कि सरकार उसका समावेश जीएसटी में करे ताकि जो महंगाई है कहीं ना कहीं उससे नियंत्रित किया जा सके। तमाम उम्मीदों के साथ अब ये देखना होगा कि जब बजट पेश होता है तो इन लोगों की उम्मीदें कितनी पूर्ण होती है। कैमरा पर्सन प्रीतेश रावल के साथ अतुल तिवारी।